हेलो फ्रेंड्स नाव भारते परिवार में आप सभी का बहुत बहुत स्वाब्य है हमने एक अक्षा बारविय का प्रथम लेस्ट कंपोजिट फंक्शन संयुक्त फलन प्रारम में किया हुए जिसमें आपने पहली पस्नमाला कर ली होगी जिसके अंदर हमने समझा था कि आज हम इन संयुक्त फलन के अंदर परवेश्ट करने जा रहे हैं जिसमें हम यह जानेंगे कि फंक्शन का फलन का प्रतिलों फलन क्या होता है कैसे निकालते हैं और प्रतिलों फलन के संयुक्त फलन कैसे निकालते हैं और फलनों के संयुक्त फलन का प्रतिलों फलन कैसे नि अपको दो समुच्य दिये वें A समुच्य और B समुच्य इसमें एक फलन है F इस परकार से हम जानते हैं इसे कहते हैं कि पहले वाले समुच्य के सभी अवीवका कोई ने कोई प्रतिप्यम बी ने होना चाहिए और केवल एक ही होना चाहिए, एक से अधिक नहीं होना चाहिए, एक का A1 का एक ही है, B1 का एक ही है, A3 का भी एक ही है, A4 का भी एक इस प्रकार से, तो यह एक फलन है, हम कह सकते हैं कि यह एक फलन है, ठीक है, अभी हमें जानना है कि प्रतिलों अवेव क्या होता है, अवेव क B3 कि अब बी समुच्च्य में B3 कि घ्री जो अभिएवे पूर्व कि अ हुगा कि पूर्व प्रति नम जो एक अंदर होगा इस पूर्व प्रतिमयंब क्या होगा B3 का, B3 का पूर्वे प्रतिलों होगा, आपका A1, तो B3 का प्रतिलों क्या हो गया, A1, ठीक है, इस प्रकार से हम देखते हैं, जिस भी किसी एक अव्यव को ले, उस अव्यव का A के अंदर पूर्वे प्रतिलों अव्यव क्या है, यह जो पूर्वे प्रतिलों अव्यव की कह कि आधार हैं का चिअ किसके का एक सम्गण एंधरन के दिव्दा दारा है एक तक दो आरे धारन है पीडर है ऐसमें अपल दिया वा है 10 कि से बी की अंदर और असमोच्चे है और था यह कुण है यह वराबर X square हमें F inverse 1 निकालना है F inverse 4 निकालना है F inverse 6 निकालना है F inverse 9 निकालना है देखिए निकालने के लिए मैं आपको एक बहुत असान सा तरीका यहाँ पर बताने जा रहा हूँ F X दिया है आपको फ़लन X square आप एक काम केजिए F को उधर ले जाएगे F को जब उधर ले जाएगे तो क्या होगा? X को इधर छोड़ दीजिए F को उधर ले आते हैं X के पास में तो यह इस तरह से हो जाएगा F inverse X और चो की square है तो square है रहे रहेगा तो यह क्या हो जाएगा? square को इधर लाएगे तो अंडरूड हो जाएगा अंडरूड X equals to F inverse X F inverse X क्या हो गया? अंडरूड X हो गया अब हम किसी तब ही निकाल सकते हैं अब ही हम निकालते हैं F inverse 1 यह ध्यान देना है कि जो F inverse function होगा नहीं जो F का प्रतिलोम function होगा यह हमेशा P से A में होगा आपका F फेलन A to B था तो यह F inverse के वह बी से A में होगा तो जो पहला वाला लेना है आपको प्रांत लेना है और बी से लेना है और परिस्तर आपका हमेशा A के अंदर होना चाहिए F inverse 1 लेना है F inverse X हमने देखा अभी क्या होता है underwater X F inverse 1 लेना है तो 1 का underwater होजाएगा तो क्या होजाएगा plus minus 1 ठीक है अब अब आपको लेना है F inverse 4 वो क्या होगा 4 का underwater होजाएगा plus minus 2 पिर आपको लेना है F inverse 6 S6 का underwater 6 का underwater एक दम से नहीं पता लगता तो इसको ऐसे लिख रहें F inverse लेना है आपको 9 तो 9 का 1 डूल लेना 3 आएगा प्लस माइनस 3 अब ध्यान देना प्लस 1 और माइनस 1 दोनों element of A है प्लस 2 और माइनस 2 दोनों element of A है यह प्लस माइनस प्लस अंडरोड 6 और यह माइनस यह element of A है क्या? नहीं है चीक है? और प्लस 3 और माइनस 3 यह element of A है? है तो हम कह सकते हैं कि जो यह आपका F inverse 1 है वो आया आपका माइनस 1 और प्लस 1 यह आया आपका प्लस 2 और माइनस 2 यह आपका क्योंकि है नहीं उसके अंदर है नहीं तो F inverse 6 f inverse 6 क्या होगा रिक्त समुच्चे होगा कुछ भी नहीं होगा इसको ऐसे भी लिख सकते हैं और ऐसे भी लिख सकते हैं और यह आपका क्या होगा element इसमें 3 होगा और एक minus 3 minus 3 minus 3 तो इसमें नहीं है ना A में तो यह plus 3 तो है माइनस 3 तो A में नहीं है देखी यहां पर प्लस 3 है तो हम कह सकते हैं कि प्लस 3 तो element of A था माइनस 3 A के अंदर नहीं था तो यहां पर माइनस 3 नहीं आएगा केवल प्लस 3 आएगा इस प्रकार से हमने यह सिद्ध कर दिया माइनस 1 के अंदर यह है F-4 के अंदर यह है F-6 में दिखते समुच्चे है और F-9 का के वल चली आगे चलते हैं अब हम प्रतिलों फलन को समझेने का समझते हैं वैसे तो हमने प्रतिलों अवेव जानते जानते पता लगा लिया कि प्रतिलों फलन क्या होता है लेकिन एक बात बहुत इंपोर्टेंट है वो ध्यान देने वाली बात है वो बात यह है कि यदि कोई दो फंक्शन है दो समुच्चे है और एक समुच्चे है यह और एक समुच्चे है यह A का A के साथ में सम्मंद है B का भी A के साथ में सम्मंद है और C एका इसके साथ सम्ँच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् तो हम कह सकते हैं कि ये ऐक फिलन है अब यदि ऐसा होता इएक तो तेन एक पखरशन होता और एक समुच्चे होता आफका subscribe ये समुच्चे वी है ये समुच्चे है ये इन्वर्स है tap uniform हम निकालना जा रहे है यह समध्ध इन्वर्स देखते हैं A का किसके साथ में है A का A के साथ में 2 का तो किसके साथ में नहीं है A का B के साथ में 20 समंद है और 3 का C के साथ ये फलन होगा क्या ये फलन नहीं होगा क्योंकि 1 सभी अभी रोंका कोई ने कोई समंद दी दूसरे समुझे में नहीं है 2 का कोई भी नहीं है 1 के 2 है और 3 का 1 है तो इसका यह फलन बने गई नहीं तो हम कह सकते हैं कि इस वाले फलन का F का inverse फलन होगा ही नहीं यह इसका अस्तित्वे ही नहीं होगा तो फिर अस्तित्य किसका होगा प्रतिलोम फलन निकालने की क्या condition होती है और किसे कहते हैं प्रतिलोम फलन जब कोई यहां लिखा देखिए 1 के की आच्छा तक फलन हो तो condition है 1 के की आच्छा तक फलन तो ही F का प्रतिलोम होगा क्यों ऐसका बोला है उन्होंने भ्यान दीचिए हम 1 के की आच्छा तक फलन को देखते है A, B A, B, C A, B, C A, B, C समंधित होने चाहिए, यह हुआ आपका AK की आचाता AK की आचाता अब इसका इस function के जब हम प्रतिलोम फ़लन निकालेंगे इसका प्रतिलोम निकालेंगे तो प्रतिलोम क्या होगा A का 1 के साथ B का 2 के साथ C का 3 के साथ तो सभी का कोई ने कोई समंधी हो जाएगा ने दूसरे वले में और किवल एक-एक ही होगा ने तो ये भी क्या होगा तब ही जाके इसका inverse फलन भी निकलेगा प्रतिलों फलन निकालने के लिए इनवर्स फंक्शन निकालने के लिए अवशक है कि वो function एक-एक आच्छा दक हो एक बात और, जो प्रतिलों फ़लन उसका प्रांθ है, वो फ़लन के परिसर के बराबर होता है, और जो उसका परिसर होता है, प्रतिलों फ़लन का, वो फ़लन के प्रांθ के बराबर होता है, इसको समझने के लिए हम एक उधारन लेते हैं, देखिए, fx equals to x square minus 1 दिया हुआ है, मैंने आपको बताया था, इसके प्रतिलोम फ़लन निकालने के लिए, बहुत आसानी से हम यह काम कर सकते हैं, x को तो ही रेने देते हैं और f को उधर ले जाते हैं, x को इधर लेने दिया, f को उधर ले गए, f क्या हो गया आपका, f inverse x, इसका whole square हो जाएगा, plus 1, फिर 1 को इधर लाएंगे, तो x minus 1 बराबर f inverse x square, अब square को भी लाएंगे इधर, तो यह हो जाएगा, आपका, x minus 1 का, under root, equals to f inverse x, ठीक है, इसका ध्यान रखना है, यह आप निकाल लेजी पहले, ठीक है, f inverse हो गया, अब हम इसको, f inverse का प्रांथ और f का परिसर, तो पहले तो f का परिसर क्या होगा, f का प्रांथ क्या होगा, यह जो a समुच्चे है, a समुच्चे है, इसको देखते हैं, पहले f function निकालते है, f, 1 निकाल दिये, f, 1 क्या होगा, x square plus 1 है, square हो जाएगा, plus 1 हो जाएगा, 1 का square plus 1, जो कि 2 हो जाएगा, 2 b में है, है, तो यह इसके लिए एक सही रहेगा, f, 2 का निकालते हैं, 2 दूनी 4, plus 1, 5, f, 3, 3 निकालते हैं, तो 3 का square plus 1, 3, 3, 9 और 1, 10, और f, 4 निकालते हैं, तो 4, 16 और 1, 17, तो हम कह सकते हैं, कि जो f का, प्रांतो हो गया, 1, 2, 3, 4, और परिसर, क्योंकि यह सारे के सारे, 2 है element है b का, 5 है element है b का, 10 भी element है b का, 17 भी element है b का, तो सारा परिसर ही होगा नहीं, तो 2, 5, 10, 17, यह f का, परिसर हो चाहिए, अब हम f inverse निकालते हैं, देखिए, f inverse x equals to था, under root, x minus 1, तो अब हम निकालते है f inverse, अब यहाँ पर ध्यान देना इक बात का, चुकि आपका फलन f, a to b, तो जो f inverse होगा नहीं, वो होगा b to a, यह ध्यान देना है, तो f inverse, आपको 1, यह कहां से लेना है, b में से लेना है आपको, x, तो 2 लेंगे पहले, 2 minus 1 under root, वो में से एक गया एक, एक का अडरूर निकाला तो plus minus 1, तो यहाँ पर देखिए, plus 1 तो आपका है a में, तो plus 1 है a में, plus 1 is the element of a, minus 1 नहीं है, तो minus 1 को छोड़ देंगे, f1 inverse निकालेंगे, अब हम 5 का, 5 minus 1 under root, 4 का under root होचाएगा, plus minus 2, तो plus 2 ही आपको मिलेगा a के अंदर, तो plus 2 ही हमको लेना है, अब आईए अप under root, इसका f inverse निकालेंगे, 10 का, 10 minus 1 under root, 9 का under root लेंगे, तो plus minus 3 आएगा, तो plus 3 तो है a के अंदर, माइनस 3 नहीं है a के अंदर, तो minus 3 को अब नहीं कंसिडर करेंगे, यह बल प्लस 3 को ही करना है, अब आते हैं हम, f inverse 17, तो 17 minus 1 under root, 17 में से एगे 16, 16 का plus minus 4, plus 4 ही है element of a, तो plus 4 को ही कंसिडर करना, माइनस 4 को नहीं करेंगे, तो अब मिकालते हैं, f inverse का, प्रांत, प्रांत कौन-कौन था, सबका मिला था 2, 5, 10, 17, यह तो इसका प्रांत आगे, और f inverse का परिशर, क्या निकला, प्लस 1, प्लस 1 था, यह में, प्लस 2, प्लस 3, प्लस 4, ध्यान देजिए, f का जो प्रांत है, वो f inverse का परिशर है, एक, दो, तीन, चार है, न, एक, दो, तीन, चार है, यह तो इसका जो प्रिशर है, f का, वो f inverse का प्रांत है, 2, 5, 10, 17, 25, 10, 17, तो हम कह सकते हैं, कि f inverse का, f inverse का जो प्रांत है, वो f का प्रिशर है, और f inverse का जो प्रिशर है, वो F का प्रांत है प्रतिलोम फ़लन के कुछ गुंदर्व है पहली प्रोपरटीज है कि जो भी आपका फ़लन है उस फ़लन का जो प्रतिलोम फ़लन है वो हमेजा अध्वितिय होता है एक ही होता है दो-तीन नहीं हो सकते तो यह पहला आपका गुंड़्व है आपका दूसरा गुंड़्व है यदि एक फलन है A to B में एक एक यह आचा तक फलन होगा उस पलन में उस फलन का इनवर्श होगा उसका उस पलन के साथ में जो स्टिंवर्स का उस function के साथ इन दोनों का वो उस परण की identity कहलेगी या उसका तत्समक कहलायेगा तीसरा गुंडहर में एक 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 अच अदक प्रतिलोम होता है देखाता है ये उसके सारे सिदस से सभी के साथ मैं समन्दित होते हैं ऐसा उल्टा करने पर भी वैसा ही होता है चोथा यदि फिलन F और G दो एक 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 एचा तक फिलन है यही हमें इस पार्ट का मुख्य रूप से समझना है यह सबसे important है यह एक्जाम में आता ही आता है निमाली जी यदि फिलन F और G दो ऐसे एक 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 एचा तक फिलन है कि समयक्तों फिलन जी ओएफ होता है यदि उसमें तो इसका प्रतिलोम फिलन है जी ओएफ का वो इस प्रकार से होगा जी ओएफ का प्रतिलोम इन दोनों के प्रतिलोमों के समयक्तों के बराबर होगा एक उधान लगते हैं तो सबसे पहले हम निकालते हैं जी उएफ माइनस तो देखिए पहले निकालना है आपको जी उए इससे निकालने के लिए क्या बताया था आपको पिछले लेशन में जी लिखना है बड़ा ब्रेकेट लगाना है एफ लिखना है जोटा ब्रेकेट एक्स fx, fx कितना है, यह देख, 2x z, 2x और g फिलन का है, g फिलन यह रहा gx equals to x plus 2 अब यहाँ पर x था, और हमारे यहाँ पर है 2x ठीक है, तो यहाँ x था यहाँ 2x है यहाँ x के बराबर x plus 2 था, तो 2x है तो यहाँ पर x की जाएके क्या हो जाएगा, 2x हो जाएगा तो यह हो जाएगा, 2x plus 2 यह आपका हो गया, g, o, f x, ठीक है अब हमें इसका inverse निकालना है, तो क्या करेंगे, x को तो उधर लेने दीजिए इस x के बराबर में g, o, f आजाएगा 2, g, o, f इसका inverse, x plus 2 अब इस 2 को उधर ले जाएगे तो क्या हो जाएगा, x minus 2 equals to 2, g, o, f का inverse, x ठीक है, अब इस 2 को भी उधर ले जाएगे तो क्या हो जाएगा, x minus 2 upon 2 is equals to, g, o, f inverse फलाना है ठीक है, अब हम यह तो हमने निकाल लिया यह आपका आया x minus 2 upon 2 अब हम इसको निकालते हैं चलिए, f x क्या था, fx equals to 2x f inverse को उधर ले जाएगे तो x को इदा छोड़ देजिए, 2 इस x के पास में f inverse को ले ले जिए इस पर कर से, ठीक है इस 2 को इधर लाएंगे तो यह होज़ाएगा आपका x upon 2 equals to f inverse x ठीक है इसको इहाँ छोड़ देजिए यह f inverse x निकाल लिया आपने f inverse x अब निकालते है, g inverse x g x क्या है x plus 2 x को इदर छोड़ देजिए और g को इधर ले जाएगे तो g inverse x plus 2 plus 2 को इधर लाएगे x minus 2 equals to g inverse x हमें निकालना क्या है हमें निकालना है f inverse और g inverse का संयुक्त फलन देखिए मैंने बताया था आपको f inverse लिखिए बड़ा ब्रेकेट लगाई है g inverse लिखिए एक छोटा ब्रेकेट उपन यह पहले हमने पहले वाले लेशन के अदर पढ़ लिया था f inverse g inverse x का है g inverse x यह रहा यह कितना x-2 तो यह हो जाएगा x-2 ठीक है f inverse f inverse का है यह रहा f inverse x f inverse x था x upon 2 यह x था और यहाँ पर है हमारे x-2 x की जगे पर x की जगे पर x-2 है x upon 2 है नहीं x upon 2 में x की जगे क्या जाएगा x minus 2 upon 2 तो यह आपका हो गया f inverse और g inverse का सही उप्तफलन चीक है तो यह x-2 upon 2 आया यहाँ पर भी आपका x-2 upon 2 है और इधर यह वाला भी आया आपका x-2 upon 2 तो हम कह सकते हैं कि दोनों के दोनों बराबर हैं तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर we can say f यह जो gof का inverse है यह zk inverse और f के inverse के से इक परापर होता है hence proved राइट एक और example लेते हैं तो उसके बाद में हम exercise को कर पाएंगे तो एक और example लेते हैं हमें f inverse 8 निकलना है और f inverse 9 निकलना है आपको फलन दिया हुआ है r2r में यहां देना है r2r real number है r वास्तविक संख्या है fx है x square plus 5x plus 9 f को इदर लाएंगे तो inverse यहां लगसेगा x equals 2 होचेगा f inverse x x square plus 5 f inverse x plus 9 मैं एक बार के लिए मान लेता हूँ f inverse product calculation easy लगे x equals 2 हो गया y square plus 5y plus 9 यहां y कमान निकालेंगे इस equation से जो भी y कमान आएगा वही तो f inverse x होगा अपका ठीक है ठीक है इसको मान लिए हमने चलिए अब हम करते हैं हमें निकालना है f inverse 8 ठीक है तो f inverse 8 निकालना है x की जगे पर 8 हो गया हम इस equation को उठाते हैं f inverse 8 निकालना है जबकि था क्या f inverse x की जगे y और यह इस पर कर से था x equals to y square plus 55 plus 9 x की जगे 8 लिखना है तो यह हो गया y square plus 55 plus 9 equals to 8 ठीक है y square plus 55 plus 9 minus 8 equals to 0 तो हो गया आपका y square और तो यहाँ पर हो जाएगा आपके y square plus 55 plus 1 equals to 0 सिद्धार चारे फर्मुला लगाते हैं तो y equals to हो जाएगा minus 5 plus minus under root 5 square minus 4ac अपॉन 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 पास दो ने दस 2 इंटो 5 और यह a के जगे पर 1 है और c के जगे पर भी 1 है देखे फर्मुला क्या होता है यह यह a x square plus by plus c equals to 0 हो b x b x a x square plus b x plus c equals to 0 हो x equals to होगा minus b plus minus under root b square minus 4ac upon twice a तो उसी फर्मुला को यह लिया है तो यह हो जाएगा minus 5 plus minus under root 25 minus 4 upon 0 होगा minus 5 plus minus under root 21 upon 2 तो y के दो मान आए तो हम यह कह सकते हैं कि y के आएए आपके मान y माने y माने f inverse 8 equals to 1 upon 2 आपके bracket में लिख देते हैं minus 5 plus under root 21 और दूसरा मान हो गया 1 upon 2 तो यह minus 5 minus under root 21 ठीके? दो माने अब हम निकालते हैं f inverse 9 f inverse 9 निकाल ले के लिए हमें वो ही फार्बुला लेना पड़ेगा x equals to y square बराबर y square प्लस 5y प्लस 9 यह वाला फार्बुला ठीक है? तो x की जगे क्या लिखना? 9 लिखना है x की जगे 9 equals to y square प्लस 5y प्लस 9 तो हो जाएगा आपका y square प्लस 5y प्लस 9 minus 9 equals to 0 तो हो गया आपका y square प्लस 5 5 equals to 0 y कॉमन ले लेजिए y plus 5 equals to 0 we can say y equals to 0 और y plus 5 equals to 0 y equals to minus 5 दो मान आगया आपके तो यहाँ पर हो गया आपका f inverse 9 के दो मान आए आपके एक तो 0 आया और 1 minus 5 आपके यह आपके answers है ठीक है? तो इस प्रकार से हम इस प्रतिलोम हमारे प्रतिलोम प्रतिलोम है उसके आगे आपको एक प्रस्तमाला है इस प्रस्तमाला को आप हल करी और इसमें हल करने के बाद में आप में confidence भी आएगा और आप उसको और अच्छे प्रकार समझ पाएंगे पहला प्रस्तमाला देखिए इसमें एक समुच्चे दिया है एक समुच्चे दिया है भी तो ए से बी में एके की आच्छा दक फलन प्रिवासित करने है उनके प्रतिलोम फलन भी ज्याद करने है चार एके की आच्छा दक फलन करने है तो ए से बी में कैसे करेंगे यह आप करने का प्रयास कीजिए दूसरा है आपको दिया वाए F inverse होगा या नहीं होगा यह पता करना है और होता है तो फिर आपको F inverse 24 और F inverse 5 यह निकाल ले हैं कैसे निकालेंगे आपको बताया वाई मैंने कि यह Fx है तो F inverse X निकाल लेजिए पहले अफिक करने से और भी प्रस्ण है सारे करिए यहाँ देखिए इसको सिद्ध करवाया है यह वाला क्यूसन आपके लिए important क्यूसन हुआ यह संजुक्त फिलन पाठ है और संजुक्त फिलनों का inverse और इनवर्सों का संजुक्त फिलन ऐसा करके निकालना इन दोनों के कर्मित युगमों के रूप में लिखना यह दि इसको करिए और भी सारे प्रस्ण करिए और सभी प्रस्णों करने के बाद में आप इसकी एक वीडियो बनाएए या फिर इसको पिच्चस बनाके फोटो खेंच के और पीडिया फैल बनाके भी मुझे सेंड कर सकते हैं और कोई भी आपको प्रस्ण नहीं आता है तो मेरे कमेंड बॉक्स में जाकर भी लिख सकते हैं या मेरे सीधे-सीधे मेरे पर्सनल वार्टसेप के उपर भी आप मुझे बता सकते हैं कि तो मैं आपको डेफिनेटली विश्ट रुपसेज करेंगा धन्यवाद